सारी नालियों को हम इसमें 80 परसेंट को तो बनवा चुके हैं और 20 परसेंट रहेगी उनको बनाएंगे कि
मेन रास्तो ही है ढाणी को पूरो ही। और एंगे मायने पूरे में कीचड़ है, आधी रोड पर बनाएड़ी है।
तीनों गांवों में ही हमने विभिन्न प्रकार के विकास कार्य करवाए हैं। जैसे
काम तो क्यों को नहीं हो भाई, मारे तो पूरा देख ले तू ये रोडी पड़ी है देख ले, और क्यों को नहीं हो।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है थारो Pgs India News में। दोस्तों आज आप आए यहाँ chirawa पंचायत समिति के बुडानिया ग्राम पंचायत में। आप आड़े बात करांगे और का जो सरपंच जी हैं हनुमान जी बुडानिया, इनसे बात करांगे कि चार साल को कार्यकाल है यो किसोक रियो, और जो ये जब चुनाव में खड़ा होया हा तो के मुद्दा लेके खड़ा होया हा, अब मुद्दा में अब तक कितनो काम हो चुके हो। नमस्कार सर,
नमस्कार साहब, सभी को नमस्कार।
सर नाम बता दो एक बार।
मैं हनुमान सिंह बुडानिया, सरपंच ग्राम पंचायत बुडानिया। मैं जब इस गांव में, जो कि मेरा पैतृक गांव है, इससे पहले मैं मेरी शिक्षा यहीं हुई है, प्राइमरी तक एजुकेशन मेरे इस गांव में हुई है। उसके बाद मैं विभिन्न स्थान jhunjhunu, जयपुर मेरा पढ़ाई हुई और उसके बाद मैंने राजकीय सेवा ज्वाइन की और अड़तीस वर्ष की सेवा के पश्चात मैंने जब मैं दो हज़ार ग्यारह में रिटायर हुआ तो मेरे को एक ललक थी कि भाई मैं क्यों नहीं मेरे गांव में भी जो बहुत पिछड़ चुका है आज के विकास की गति को देखते हुए, क्यों मेरा इसमें योगदान दूं और मैं इससे एक लाभान्वित भी हूं। गांव वालों की रिक्वेस्ट पे चुनाव लड़ना उचित समझा।
एक मेरा सवाल ये है कि जै टाइम में थे चुनाव में खड़े होया हा, बहुत पहले गांव में के की समस्या है?
उसमें मुख्य समस्या तो आप देखेंगे सड़कों की भी थी, पानी की भी थी, कुछ जो यहाँ का प्राकृतिक वातावरण था जहाँ पेड़ पौधे लगाने चाहिए, कुछ विशेष रूप से मेरे को एक हमारा छोटा सा स्थान है वो पुराने गांव के पास में ही यहाँ, कि ऐसे तो सारे काम पड़े थे, क्यों नहीं अपने इसमें आगे आए, कुछ आगे ऐसी अड़चने नहीं आए, इसलिए मुझे आना पड़ा।
तो अब जो चुनाव में ने चार साल हो गए था सरपंच बना, तो इन चार साल के कार्यकाल में के के काम होयो?
जी, मैंने दो अक्टूबर बीस को चुनाव हमारा संपन्न हुआ था। उसके बाद हमने टेकअप किया कि हमें सबसे पहले मैंने मेरा काम पंचायत से शुरू वहीं से किया था। जो तत्कालिक समस्या थी कि उस चार दीवारी को, जो दस बीघा की चार दीवारी थी, उसको पूर्ण किया जाए और इसको एक अच्छे, इस जो शमशान स्थल बिल्कुल उजड़ा पड़ा था, वहाँ कुछ भी नहीं था, लोग डरते थे जाने से, उसको हमने चार दीवारी बनाई और उसको डेवलप किया। आज आप देखेंगे तो वहाँ एक पेड़ों का अलग ही नज़ारा आता है, लोग घूमने जाते हैं। पूरे गांव का एक प्लान बनाया कि यहाँ के गलियों में पानी निकास की बड़ी समस्या है, सड़कों की बहुत बुरी हालत है। तो मैंने सबसे पहले सैनिटेशन वर्क के लिए हमारे मुख्य रास्ते हैं दो, उनमें सारे नीचे फिटिंग्स करवाए, मोटे पाइप लगा के पानी की अंडरग्राउंड व्यवस्था कर रखी है। हालांकि पूरा गांव उससे नहीं जोड़ पाया, दो हमारे मेन रास्ते हैं उससे जुड़े हुए हैं। सारी नालियों को हम इसमें अस्सी परसेंट को तो बनवा चुके हैं और बीस परसेंट रहेगी उनको बनाएंगे कि जिससे कि ये सफाई की पानी की जो निकलने की है वो समस्या सुधरे। और उसके पश्चात हमने सबसे बड़ी पानी की समस्या भी थी, तो उसके लिए हमने बारह ट्यूबवेल विभिन्न एजेंसियों से, जैसे पीएचडी से भी करवाए, पंचायत समिति से भी कराए, एमएलए साहब से भी लिए, नए ट्यूबवेल बनाए। परंतु कुओं का स्तर इतना नीचा जा रहा है कि ट्यूबवेलों में फिर भी पर्याप्त पानी नहीं। भारत सरकार की प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है जो गांव वालों के लिए बड़ी लाभदायक है। तो चूंकि मैं इस योजना को जानता था पहले से कि भी गांव के विकास की अच्छी है, अधिकारियों से भी लाइजन था, तो मैंने भी चाहा कि मेरे गांव के लिए योजना क्यों अभी नहीं स्वीकृत हो और ये काम नहीं हो। मैंने उनसे संपर्क किया तो उन्होंने हमारे तीन चार गांव ये जो है, बुडानिया जिसमें है, दतरवाना उसमें है और लामा का एक गांव है लामा गोडला, इन गांवों की एक प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना उसमें तैयार करी है। खेतों में पानी के लिए कुंड बनानी है जिसमें एक सौ बीस कुंड तो हमारे लाभार्थियों को गांव खेतों में बन भी चुके हैं, तो लोगों को बड़ी इससे राहत पहुंची। डेढ़ सौ कुंड और हमारे बनेंगे उसमें। इसके अलावा इस योजना में एक बहुत बड़ा बागवानी का और चारागाह का क्षेत्र हमारे दस एकड़ का, दस हेक्टेयर का हमारे मोटाना जोड़ है, उसके साथ ही स्वीकृत किया था। उसमें करीब पाँच हज़ार पेड़ लगाने का उनका कार्यक्रम है, तीन हज़ार तो वो लगा चुके और उसमें ट्यूबवेल भी बनाया है, कुंड भी बनाया है। तो उसको करके वो बहुत अच्छा मतलब गम उसकी फेंसिंग वगैरह करा के सारा बहुत अच्छा डेवलप वो हो रहा है। और उसमें एक बहुत अच्छा तालाब सौ बाई सौ फुट का और करीब पंद्रह फीट गहरा बनाया गया है, जो गांव वालों के लिए एक पर्यटन स्थल के रूप में काम करेगा। वहाँ ट्रैक भी बनाया जा रहा है, उसमें काफ़ी ही प्रोजेक्ट में ऐसी चीज़ें हैं जो उससे हमें मदद मिल रही है। इसके अलावा आपने देखते हो कि जल जीवन मिशन गांव में है, ये तो भारत सरकार का प्रयास है कि हर घर में नल हो, तो ये योजना भी हमारे यहाँ चल रही है। उसका काम अभी पूरा नहीं हो पाया है, उसमें लाइनें डल चुकी हैं। राजस्थान सरकार की तरफ से कुछ ठेकेदारों की या उनका वो थोड़ा काम धीमा है, तो वो अभी दोबारा शुरू करेंगे तो वो शायद अगले छः महीने में पूरा हो जाएगा। तो पानी की समस्या भी, जैसे कि आप ये बात चल रही है नहर से जोड़ने की, वो प्रोजेक्ट स्वीकृत है हमारा, तो लॉन्ग रन में ये पानी की समस्या भी हमारी सुलझने की कामना करते हैं।
एक मेरे दूसरो सवाल ये कि अब जो बुडानिया ग्राम पंचायत है, हम कौन कौन सा गांव आवा?
इस ग्राम पंचायत में बुडानिया तो एक गांव है ही, दो गांव है, मेघसागर ढानी और घुमनसर खुर्द, ये तीन गांव हैं जो हमारी इसी पंचायत में आते हैं। इन तीनों गांवों में ही हमने विभिन्न प्रकार के विकास कार्य करवाए हैं। जैसे घुमनसर में हमारे बहुत बड़ी समस्या थी, जो मेन नाला जो jhunjhunu को सड़क जाती है बीच से होके, वो पानी उसमें वो रास्ता है रोड, बिल्कुल पानी बहता रहता था। हमने उस नाले को बहुत कुछ ठीक कराया, वो समस्या का समाधान हुआ है, उसका काम चल ही रहा है, उसका डामरीकरण होना है, वो भी पूरा करवा दिया है। तो उस गांव में और पानी की ठहरने की समस्या थी, उसमें अंडरग्राउंड बॉल लगवाई है, बड़े पाइप लगवाए हैं पानी को निकालने के लिए, एक तालाब बनाया है। तो उस गांव की भी समस्याएं हम उसी प्रकार से सुधार रहे हैं, जैसे कि हमारी मुख्य जो पंचायत का हमारा budania गांव है, हम बराबर उनको दे रहे हैं। इसके अतिरिक्त बहुत बड़ी समस्या है थी, अब भी थोड़ी बहुत पूरी तो नहीं सुलझी है कि वहाँ बीएसएनएल का कोई वो नहीं आता था, नेटवर्क नहीं था। तो हमने रिक्वेस्ट करके बीएसएनएल वालों से तो वो टावर अभी लगवाया है। तो उनके पास ज़मीन की प्रॉब्लम थी, ग्राम पंचायत ने उनको ज़मीन दी है और वो तैयार भी हो गया है और उन्होंने शुरू भी कर दिया है।
कि मेरो सवाल थारे से यो है कि जो आसपास का गांव में देखा हाँ समस्या देखा हाँ, जो आवारा जानवर हैं बन के लिए के कार्य?
हाँ जी, ये आपने बहुत महत्वपूर्ण इशू उठाया आपने। ये इसमें हमारी सबसे बड़ी समस्या ये प्रारंभ से ही मेरे सामने भी आई कि ये सभी गांवों की बहुत बड़ी समस्या है। तो गांव वालों ने, मैं भी, मेरे को भी मालूम था समस्या है, परंतु ग्राम पंचायत इस काम को अपने साधनों से तो करा नहीं सकती, गांव वालों के सहयोग से राज्य सरकार इसमें मदद करती है। वो हमने सबसे पहले गांव वालों के सहयोग से एक गौशाला का रजिस्ट्रेशन बाबा चिरंजीव दास गौशाला हमने करवाया और उसको हमने प्रारंभ किया और लोगों का सहयोग भी अच्छा प्राप्त हुआ। उसमें कुछ भामाशाहों ने भी हमें टीन शेड भी बना के दिए, कुछ गांव वालों के सहयोग से बने, कुछ हमने प्रधानमंत्री कृषि सेवा चारा गोदाम बनाए। चलाना शुरू किया तो ऐसी समस्या आई कि हमने सोच रहे थे कि हमारे गांव में करीब सौ एक पशु हैं जो घूमते रहते थे, तो उनके लिए हमने उतनी व्यवस्था करी। तो जब व्यवस्था करी तो हमने उनकी तो कर दी, तो धीरे धीरे आते आते साठ सत्तर सांड और नए बाहर से आ गए हमें, और उसको हैंडल करने में हमें इतनी दिक्कत आई कि आवारा सांड आप देखते हो चाहे कितनी, क्योंकि हमने शुरू से मैं तारबंदी करी थी, तो तारबंदी ये आवारा सांड जो बाहर लड़ा के उनको काफ़ी उन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया। हमने साल भर तक उनको रखा भी, परंतु हमें उनके संभालने के लिए आदमियों की बड़ी ज़रूरत पड़ती है। न हमें साधनों की कमी है, वहाँ भी साधन है, सब कुछ है, परंतु कोई ग्रामवासी इन सांडों का, गायों का काम करने के लिए हमने काफ़ी अच्छी मजदूरी भी दी, पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये महीने, तो वो हमें उपलब्ध नहीं हो सके, इसलिए हमें उसमें पूरी सफलता नहीं हो पाई। हम गायों को तो मेंटेन कर सकते हैं, परंतु इन सांडों को मेंटेन करना, इसके लिए बहुत बड़ी चार दीवारी चाहिए।
तो हम उस स्तर पर उतने सफल नहीं हो पाए हैं, परंतु हमारा प्रयास है कि हम आगे इसको बढ़ाएं।
कि मैं थारे से एक सवाल ये और पूछूं कि जब अब जो गांव में देखा हाँ जो सरकारी स्कूल हैं बन में धीरे धीरे बच्चा कम हो रहे हैं, तो बकले गांव में कोई मुहिम चलाई या स्कूल में कोई आए को?
बिल्कुल आपने सही प्रश्न उठाया। सरकारी स्कूलों की बहुत, जहाँ बच्चों की संख्या का बहुत बुरा हाल है, ये सही बात है। हमारी स्कूल में भी यही रहा, जब हम पढ़ते थे या हमारे बाद भी जब हमारा मिडिल स्कूल था तब 400 बच्चे हुआ करते थे और आज हमारी स्कूल में 130-40 बच्चे रह गए। ये बड़ी गंभीर समस्या है। तो मैं बार बार पूछता था कि भाई ये क्या करें कि ये बच्चे इसे, स्टाफ बड़ा अच्छा है, टीचर्स फुल हैं, कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छा वो मकान है, सारी सुविधाएं हैं, फिर भी बच्चे के साथ आते नहीं। तो आते नहीं, काफ़ी प्रयास किए, संख्या थोड़ी बहुत 20-30 ही बढ़ पाई, वो हम सफल नहीं हो पाए। टीचर्स को भी काफ़ी लगाया। वो बार बार समस्या आती है कि लोग साहब ये अंग्रेजी स्कूलों में भेजते हैं बच्चों को, इसलिए यहाँ भेजते नहीं, तो ये समस्या आती है। तो हमने फिर अभी दो एक साल पहले ही कहूँ मैं, ये दूसरा साल है, हमने रिक्वेस्ट करके अंग्रेजी माध्यम स्कूल यहाँ खुलवाया है। सिक्स तक ही खुला है, अगले साल एट तक हो जाएगा, टेंथ तक हो जाएगा। तो उससे गांव का काफ़ी उत्साह है कि भाई वो क्यों लोगों को वो फ्री एजुकेशन है, आप भी जानते हैं अंग्रेजी माध्यम स्कूल, तो वो हमने खुलवाया।
एक मेरा लास्ट सवाल था सही हो कि जो एक साल को कार्यकाल बच्चों है वो मैं आगे के करने को और सोचूं।
बिल्कुल सही कहा, मैं बहुत कुछ काम करना मेरी वो टारगेट्स थे शुरू में और अब भी हैं। तो सबसे बड़ी बात तो हमारे ये साफ़ सफाई और इसकी है। साफ़ सफाई में मेंटेन करने में हम सफल नहीं हो पाए हैं, क्योंकि वो साधन गांव में जो शहरों में होते हैं वो यहाँ नहीं मिल पाते। फिर भी हम ये प्रयास कर रहे हैं कि हर ठेका देने की व्यवस्था अभी सोच रहे हैं। सरकार ने भी कह रखा है कि भाई प्रतिदिन सफाई हो, उसके लिए हमने एक गाड़ी तो खरीद ली है, वो तो घर घर डोर करने का, और कुछ लोगों को उसमें लगाया भी है, परंतु गांव में ऐसे आदमी मिलते कम हैं, तो हम बाहर से कर रहे हैं आयरप, तो उनके करके ये साफ़ सफाई का काम करेंगे। एक प्रकाश की व्यवस्था जो बहुत ज़रूरी है गांव में आजकल, इसको हमने टेकअप कर लिया है। अभी हमने उनसे बात भी कर ली है, सोलर लाइट्स लगवाएंगे कुछ, और कुछ ही बड़ी हाई मास्ट लाइट्स हम लगा रहे हैं। तो अगले तीन महीने में हमारा ये प्रोग्राम है। उसके बाद कुछ सीसी कैमरे भी सिलेक्टेड जगह हम लगा रहे हैं, जिससे सुरक्षा बनी रहे, ये भी हम कर रहे हैं। एक जल संचरण की सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि पानी तो है ही नहीं, नहीं तो इस पानी का अब क्या करें।
ज़मीन में ही पानी नहीं है तो कहाँ हो। तो हमने ये प्रोग्राम बनाया कि हमारे बहुत से पुराने कुएँ ओपन वेल पड़े हुए हैं गांव में, हम उनको जो नालियाँ हैं, जो वेस्टेज पानी है, उसको उनसे जोड़ रहे हैं। करीब ग्यारह कुएँ हैं हमारे क्षेत्र में, तो वो उससे क्या है कि सफाई भी होगी और वो पानी भी रिचार्ज होगा। वो भी अगले महीनों में हमने सारा उसका काम शुरू ही होने वाला है। इसके अलावा हम आदर्श तालाब बना रहे हैं, अब वो बन ही रहा है, अब जल्दी बन जाएगा। आपके यहीं है रास्ते में, आप इधर से नहीं आए होंगे, काम चल रहा है। तो हमारे उत्तरी साइड में ये jhunjhunu जाते इसी मेन रोड पे हमारा भोजानी तालाब है पुराना, उसको हम आदर्श तालाब के रूप में उसमें पार्क बना रहे हैं। पार्क का काम करीब करीब पूरा होने वाला है और उसको करके और उस तालाब को भी पक्का करेंगे हम, वो भी काम अभी चल शुरू कर रहे हैं। तो उससे वो एक स्थल बन जाएगा ग्रामीण वासियों के लिए घूमने फिरने का, आगे के प्रोग्राम्स के लिए, और जो हमारी गंदगी उस जोड़ों में गंदा पानी रहता था वो भी सही हो जाएगा।
चलो सर, धन्यवाद, आपने टाइम निकाला।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि ऐसी आपने हमें लाभान्वित किया पधार के। आप पधारते रहें।
नमस्कार भाई जी।
हाँ नमस्कार।
क्या नाम है तारो?
कालू राम।
तार गांव में के काम होया चार साल में, बताओ भाई थोड़ा सा।
काम तो क्यों को नहीं हो भाई, मारे तो पूरा देख ले तू, ये रोडी पड़ी है देख ले, और क्यों को नहीं हो, और नलकी पड़ी है फुटेड़ी देख, ट्रैक्टरों गाड़ियाँ नुक्की न्यू पड़ी है, बोले पानी आ जाए, पानी की समस्या ज़्यादा है।
अच्छा। तो कई दिन हो गए गाड़ियाँ?
आना कम से कम भी तीन साल होगी।
अच्छा, तीन साल हो गए।
हाँ तीन साल होगी, तीन साल का मां निक्की नहीं पड़ी है। पानी की मुश्किल है, टैंकर गिरा पाँच सौ रुपया टैंकर वालो ले।
अच्छा, पानी की भी समस्या आ रही है।
पानी की समस्या आ रही है, पाँच सौ रुपया टैंकर वालो ले। ये गरीब आदमी में पाँच सौ रुपया का माँ अगर मन्ना का माँ साठ टैंकर गिरवावा जना काम चले, डांगर डोर रखा साठ टैंकरा का देख लो पैंतीस सौ रुपया। इब खेती को काम करा पाँच रुपया ही पैदा को ना, खेती का माँ आओ जो कड्डा जना भाव वाला है जगह ले जाए, पाँच हजार को भाव हो तो चार हजार का भाव है, वह लगा के ले जाए खेती में है ना। बच्चे के बच्चे के साल का लाख रुपया मारे कर्जो मंडे आऊँ बत्ती और के बताऊँ।
अब जानो एक साल को कार्यकाल और बच्चों है तो बम के के काम करवाना चाहो?
बम काम पानी की समस्या है, रोड की समस्या है, जगह जगह पानी भरे वह की समस्या है, और विकास मान लो पढ़ाई को है ना, पढ़ाई को भी कोन्या ज़्यादा टावरा के ऊपर कोई महत्व को नहीं गाँव का माँ।
यानी स्कूल में जाएं तो कौन नहीं लगे कि भाई पढ़ के आए हैं, कौन पढ़ के आए
ना क्यों पढ़ के आओ ना, स्कूल में भी नहीं है।
तो थे कड़े गाँव पूरा के?
मैं भी बुडानिया गांव का ही।
तो थन के लागे के काम होयो है के को नहीं होयो?
गांव में बया तो अभी ये चार साल में तो देखो कोई काम कोन लगे मान तो, पण जय यह है कि अब ये बा एक साल में भी इस तो ही काम होगा, इस एक साल में भी के काम करा होगा।
तो के होना चाहिए थाले हिसाब में एक साल में?
हमारे हिसाब में तो ज़्यादा तो पानी की दिक्कत है, क्योंकि पानी भरना से बहुत परेशान हुआ है। लोगों का घरा घरा से जा जा के पाइप लगा के पानी भर के लावा। आज माने कम से कम भी आठ साल होगी, पहली साल चार साल में भी यहीं पानी भरता, अभी भी यहीं पानी भर रहा। और यो कुओ है, यो कुओ लगभग महीना में दो बार खराब हुआ है। इनमें भी घरों पैसा लगाओ के पानी भरो, आधो पानी आओ भी कोनी और फिर भी रिजो दुख झूठा ही दुखी होना पड़ा है। बाकी।
पहले मैं थान थोड़ो सो रस्तो है यो दिखा दूं कि यो रस्तो कौन सी जगह है या आपा बाबूजी बाबूजी यह जगह कौन सी है?
यह वाजे की डाणी है, अरे यह वाजे की डाणी है कि बीचों बीच को रास्ता है वो,
अच्छा अच्छा, मेन रस्तो है क्या हो?
यो मेन रास्ता ही है डाणी को पूरो ही।
अच्छा अच्छा,
और एंगे मायने पूरे में कीचड़ है, आधी रोड बा बनाएड़ी है सरपंच की योजना में परन बा होगी लगभग सौ एक मीटर है या डेढ़ सौ है, बस दर्जिया घर लेके ना रोड मेन रोड पर मिला दिए।
तो यह कितना दिन होगा यो या कंडीशन है?
एंड बोला दिन होगा एन कितना दिन होगा बात सेठ है एन यह तो आई ही देखा
क्या बता रहे हो?
यही कंडीशन देख रहे हैं मैं तो।
यही कंडीशन है कि
हाँ यही है कि तो
तो कदे की शिकायत कौन करेगी?
के मेरे कोई शिकायत करे कोई करे मान तो कोई बुझे तो आए नहीं मैं
हम्म, हम्म।
शिकायत करेड़ी है,
कोई एक्शन को करे।
एक सेकंड, एक सेकंड भाई जी, क्या बता रहे हो?
शिकायत के कारण ये कंकर पत्थर पड़े हुए ये बजरी कंकर काम को नहीं अभी तक।
लेकिन काम को नहीं हुआ फिर।
ठेकेदार गिरवाई गए ने लेकिन अभी तक काम को नहीं है वो
एका अलावा और कोई गांव में?
गांव का
एक सेकंड, हाँ हाँ,
नाली कौन पाड़ी के ये सरकारी बात नलकी दे रखी है ना, वो पानी तो आनो रही हो और वो पूरी रोड ने खराब कर दी, बीच के बीचों बीच पाड़ के आदमी पैदल कौन चाल सके, मांग जाके सर्व करके आओगा ना तो देखो दे कंडीशन।
बाउरे स्टार्टिंग में ही दिख रही है तो आगे बढ़ेगा कौन है बात, कम से कम स्टार्टिंग में ही खराब हो रही है तो आगे बढ़ने की हिम्मत भाई
हाँ पूरा सही है।
सही है। और एक ये सांड है फिर है गौशाला को नहीं गांव में।
गांव में गौशाला को नहीं की। तो जो अब जो मैं बात करी है उरा का जो सरपंच साहब बन से बात करी तो बन को कहना है कि गांव में गौशाला है।
नहीं गौशाला तो फिर ये सांडू क्यों घूम रहे हैं ऐसे
क्या बता रहे हो?
पहले एक बार नाम की बनी ही बगा पीसा टका उठाया गांव का और बस वो फैल होगी दो महीने कौन चाली ये भी बाछड़िया परेशानी करें।
आता जाता वाहना का दिक्कत दी है, एक्सीडेंट हो जाए कई बार।
तो दोस्तों आप बुडानिया ग्राम पंचायत में आया, आप और सरपंच से बात करी ही और जो उरा का गांव का लोग हाँ बन से भी बात करी कि चार साल में के विकास होए है, वह पूरी थे वीडियो का मैं देखी हो और रेगुलर आए की ही जानकारी आए कि अपडेट पाने के लिए और इस सीरीज का सागर रेगुलर जुड़े रहने के लिए चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर लियो। धन्यवाद।